हेलो दोस्तों, good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे हो आप सभी लोग? अच्छे हो, बढ़िया हो, तंदुरुस्त हो? बिल्कुल ऐसे रहिएगा, मैं भी बहुत अच्छा हूँ। सो दोस्तों, मुझे बहुत खुशी हो रही है कि डेढ़ साल बाद मैं अपना फिर से पब्लिकेशन ला रहा हूँ और वो है GST smart guide. Yes, डेढ़ साल पहले मैंने ये पब्लिकेशन लाया था, बीच में कुछ रीज़न की वजह से मैं यहाँ पे कंप्लीट बुक जीएसटी पे नहीं ला सका और फिर से ये बुक मैं आपके लिए ला रहा हूँ। सो, चलिए दोस्तों, यहाँ पे आ, बहुत सारे स्टूडेंट जानना चाहते हैं कि ये स्मार्ट गाइड क्या है और हम इसको कैसे रेफर करना चाहेंगे। मुझे कंटिन्यूस इससे रिलेटेड क्वेरीज आ रही है, तो एक बार मैं आपको बहुत डिटेल में बता दूं स्मार्ट गाइड्स के यूनिक फीचर क्या है, कौन से स्टूडेंट्स के लिए बहुत हेल्पफुल रहेगी और उसके बाद में यहाँ पे आप ये स्मार्ट गाइड कैसे ले सकते हो। सबसे पहले तो मैं ये बता दूँ कि ये स्मार्ट गाइड कौन से स्टूडेंट्स के लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा। बेटा, अगर आपने यहाँ पे मई 21 या फिर उसके पहले के Attempt में जीएसटी अपीयर किया होगा और अनफॉर्चुनेटली अगर आपका रिजल्ट फेवर में नहीं आया होगा और आपको कंप्लीटली अपडेटेड बुक यूज़ करना है तो ये स्मार्ट गाइड आप जरूर बाय कर सकते हो। दूसरा बेटा, ये जो स्मार्ट गाइड है इसमें सारी अमेंडमेंट्स अप्लीकेबल है जो मई 22 एग्जाम के हिसाब से है। मतलब आपके मई 22 एग्जाम के लिए या जून 22 एग्जाम के लिए अमेंडमेंट्स जो अप्लीकेबल होती है 31 अक्टूबर 21 तक की अमेंडमेंट्स अप्लीकेबल होती है और वो सारी अमेंडमेंट्स यहाँ आपको मिल जाएगी, कंप्लीटली अपडेटेड बुक आपको मिलेगा। इसके अलावा आपको अमेंडमेंट्स वगैरह भी देखने की जरूरत नहीं है। हाँ, अगर आपको वीडियो लेक्चर्स देखना है तो आप जरूर देख सकते हो। एज वेल एज वो स्टूडेंट्स के लिए भी बड़ा हेल्पफुल है जिन्होंने कहीं अदर क्लास लगाया होगा या सेल्फ स्टडी पढ़ा, सेल्फ स्टडी किया होगा और यहाँ पे उन्हें कंप्लीट बुक चाहिए तो वो कंप्लीट बुक बेटा ये आपको अवेलेबल किया जाएगा। ठीक है, उसके बाद में नेक्स्ट अगर हम बात करें यहाँ पे कि सर ये जो स्मार्ट गाइड है, ये स्मार्ट गाइड अभी हमने रिसेंट लास्ट आपका क्लास किया है और हमारे पास रेगुलर बुक है, तो क्या आप हमें ये स्मार्ट गाइड हेल्पफुल होगी क्या? मैं ये कहना चाहूँगा कि यस डेफिनेटली ये सारे स्टूडेंट्स के लिए हेल्पफुल होगी, लेकिन अगर आप इसको बाय करना चाहे तो ओके, अदरवाइज मेरा रेगुलर नोट्स आपके पास है या एग्जाम ओरिएंटेड सुपर 35 कोर्स का नोट्स आपके पास है तो आप उससे भी कंटिन्यू कर सकते हो। और साथ साथ में क्योंकि इस बार कोई ज़्यादा अमेंडमेंट्स नहीं है तो अमेंडमेंट्स का बुक्स भी आप डाउनलोड कर सकते हो, वो इनफ। हाँ, अगर इसके पहले वाला आपका Attempt होगा और बहुत ज़्यादा गैप होगी आपकी मई 22 एग्ज़ाम में और पहले वाले Attempt में, या आपने पहले जब भी क्लास किए होगे, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप ये स्मार्ट गाइड ले लीजिएगा। इसमें सारी कंप्लीट अपडेटेड नोट्स आपको मिलेगी, आज तक की सारी अमेंडमेंट्स इसमें इनकॉर्पोरेटेड रहेगी। चलिए, अब ये मैं आपको स्मार्ट गाइड के यूनिक फीचर बता दूं। स्मार्ट गाइड की यूनिक फीचर क्या है?
यस बेटा, ये डिजिटल बुक स्मार्ट गाइड है। ओके, आप अगर हमारे पोर्टल से Vsmart Academy पोर्टल से स्मार्ट गाइड बाय करते हो, ओके, या फिर आप नियरेस्ट सेंटर आपका uh, जो भी होगा आपके सिटी से, या हमारे जो भी एसोसिएटेड पार्टनर है, या कोई भी बुक शॉप पे अगर ये अवेलेबल होगा, कहीं से भी बाय कर सकते हो। तो इसके क्या यूनिक फीचर हो गए मैं आपको बता देना चाहूँगा। इसके यूनिक फीचर ये हो गए बेटा यहाँ पे कि यहाँ मैंने क्यूआर कोड दिए हैं, यानी अगर आप ये स्मार्ट गाइड से सेल्फ स्टडी कर रहे हो तो अगर आपको अमेंडमेंट्स की वीडियो और अमेंडमेंट के नोट्स अगर देखना है तो मैंने तो यहाँ पे सब कुछ दिया है, पर अमेंडमेंट्स के नोट्स, क्वेश्चनर्स की वीडियोस, उसके बाद में क्वेश्चनर की डिजिटल बुक, तो अगर हम बात करें तो यहाँ सारे क्यूआर कोड दिए हैं। एज वेल एज आप हमारे से सोशल मीडिया में ज्वाइन कर सकते हो, और यहाँ टेलीग्राम लिंक भी दिए है, स्पेशली आपके लिए जो भी स्मार्ट गाइड लेंगे उनके लिए टेलीग्राम लिंक भी दिया है, वो टेलीग्राम लिंक ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको टाइम टू टाइम सारी अपडेट्स दिया जाएगा। तो ये आपको जितना भी सपोर्टिंग मटेरियल है, ओके, Questionnaire Discussion, amendments है, ओके, चार्ट रिविजन्स है, आ, सारा सपोर्टिंग मटेरियल की क्यूआर कोड दिया गया है। जैसे आप इसे स्कैन करोगे तो आपको वो सारी लिस्ट सामने आ जाएगी। साथ साथ में यहाँ पे हमने ओके इंस्टा और टेलीग्राम की लिंक दिया है। मैं आपको ये कहूँगा कि टेलीग्राम की लिंक ज्वाइन करना, ये ग्रुप बहुत इंपॉर्टेंट है, टाइम टू टाइम आपको सारा अपडेशन दिया जाएगा। उसके बाद में बेटा अब इसके यूनिक फीचर बताता हूँ कि आपको कंप्लीट इंडेक्स दिया हुआ है, चैप्टर वाइज इंडेक्स दिया हुआ है, सेक्शन वाइज इंडेक्स दिया है। ये सेक्शन वाइज इंडेक्स आपको हेल्प करता है सारे सेक्शंस लर्न करने को, तो डेफिनेटली आपको ये हेल्प करेगा सेक्शन वाइज इंडेक्स पूरा कंप्लीट। उसके बाद में स्मार्ट गाइड जो बनाई गई है, तो मेरे रेगुलर क्लास की बुक जो है या एग्जाम ओरिएंटेड सुपर 35 की जो बुक्स है बिल्कुल वैसा ही बनाया गया है। तो यहाँ पे आपको पढ़ने में आसानी होगी। पर वो स्टूडेंट जिन्होंने सेल्फ स्टडी किया है या अदर क्लासेस भी किया है, तो मैंने ये बुक ही इस तरह से बनाया हुआ है कि ये बुक वो अच्छे से पढ़ सकते हैं और उन सेल्फ एक्सप्लेनेटरी बुक है, तो आपको पढ़ने में आसानी होगी। आ, ये बुक में मैंने कलर बुक यूज़ किया गया है, पिक्टोरियल प्रेजेंटेशन यूज़ किया है, बहुत सी जगह पिक्टोरियल प्रेजेंटेशन यूज़ किए हैं यहाँ पे, और चार्ट्स भी यूज़ किए हैं। चैप्टर के एंड में पूरी चार्ट समरी आपको मिल जाएगी, जहाँ जहाँ रिक्वायर्ड है वहाँ चार्ट्स भी यूज़ किए हैं। ओके, और हर चैप्टर के एंड में आपको चार्ट समरी भी मिल जाएगी, तो ये चार्ट की समरी आपको डेफिनेटली हेल्प करेगी। ओके, ये बुक की और एक खास बात बताता हूँ बेटा, जहाँ रिक्वायर्ड है वहाँ कंसेप्ट को एक ही पेज के फ्लो में कंटिन्यू किया है, पर जहाँ कभी-कभी मैंने कोई पेज पे यहाँ दो पार्ट में लिया है, मतलब आपको जो रीड करना है पहले इधर से रीड करना है, फिर इसको कंटिन्यू इधर से रीड करना है, फिर नेक्स्ट पेज पे शिफ्ट हो जाना है। तो इस तरह से इसकी थीम ली है। कहीं पेज के दो पार्ट में मैंने एक्सप्लेन किया, कहीं सिंगल पार्ट में एक्सप्लेन किया, और वो आपको आसानी से समझ जाएगा बेटा। तो इस तरह से हमने देखा स्मार्ट गाइड।
प्लस इसमें बहुत सारे प्रैक्टिकल क्वेश्चंस भी मैंने साथ साथ में लिए हैं। ओके, जो कंसेप्ट के साथ लिए तो आपको पढ़ने में आसानी होगी। और चैप्टर के एंड में जैसे मैंने कहा ये समरी दिया है, समरी चार्ट्स भी इसमें कवर की है, जैसे ये पहले चैप्टर का था वैसे बहुत सारे चैप्टर के समरी चार्ट्स भी लिए हैं। तो आखिरी में अगर आप वो समरी चार्ट देख लो तो आपको यस पूरा चैप्टर रिवाइज हो जाएगा और आप चैप्टर को अच्छे से रिटेन भी कर सकते हो। नेक्स्ट आपको बता दूं बेटा, ओके, ये स्मार्ट गाइड इसमें लगभग मैंने 200 से 300 क्वेश्चंस तो कवर किए ही है, पर एक्स्ट्रा प्रैक्टिस क्वेश्चंस जैसे examination questions, RTP question, mock test paper questions और बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस है जिसके लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि स्मार्ट गाइड के साथ अगर आप वो क्वेश्चनर बुक भी हमारे वेबसाइट से बाय कर लेते हो तो मोर देन इनफ कंटेंट है एग्जाम के लिए कि आपका स्मार्ट गाइड भी हो गया और वो क्वेश्चनर के क्वेश्चन बुक भी आपने बाय कर लिया, तो दोनों का कॉम्बिनेशन आपके लिए बेस्ट रहेगा और डेफिनेटली एग्जाम में आपको ये हेल्प करेगा। क्वेश्चनर डिस्कशन के वीडियोस वगैरह जैसे मैंने क्यूआर कोड दिया है तो वो क्यूआर कोड में आप यहाँ पे ले सकते हैं। साथ साथ मैं आपको ये कह दूँ, ऐसी डिजिटल बुक मैंने क्वेश्चनर की बनाई है, ओके, और वो क्वेश्चनर की डिजिटल बुक में ध्यान से सुनिएगा, वो क्वेश्चनर की डिजिटल बुक में यहाँ जिसमें आपको बता दूँ बेटा, सामने मैंने क्यूआर कोड जो दिए है जिसमें क्वेश्चनर्स के videos as well as questionnaire की डिजिटल बुक आपको मिल जाएगी। क्यूआर कोड आप स्कैन करोगे तो इस पे आ जाएगा। इंडिया में फर्स्ट टाइम हम जो टेक्नोलॉजी ला रहे हैं आज तक आप, आपने कभी नहीं देखा है, और मैं मुझे बहुत खुशी हो रही है ये टेक्नोलॉजी लाने में जो आपको बहुत हेल्प करेगी। जैसे क्वेश्चनर्स के चैप्टर्स है, चैप्टर वाइज क्वेश्चनर्स अपलोड हो गए ग्रेजुअली, और ये जब आप चैप्टर वाइज देखोगे बेटा सब्जेक्टिव क्वेश्चंस और एमसीक्यू क्वेश्चंस, हाँ एमसीक्यू क्वेश्चंस की भी मैंने यहाँ पे आपको क्यूआर कोड दे दिया है। अगर आपको एमसीक्यू क्वेश्चंस का पीडीएफ अवेलेबल है आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो, और सारे क्यूआर कोड मैंने स्मार्ट गाइड के सामने दे दिए हैं। अब ये जो क्वेश्चनर है इसका यूनिक फीचर आपको बता दूं, जो डिजिटल बुक आपको दे दिया है इसका क्यूआर कोड, ये डिजिटल बुक जो है जैसे आपने क्लिक किया चैप्टर थ्री पे और जो मेरा क्वेश्चनर है वो आपको डिजिटली फ्री अवेलेबल है। आपको फिजिकल कॉपी चाहिए तो फिजिकल कॉपी आपको हमारे वेबसाइट से बाय करना पड़ेगा। तो ये जो क्वेश्चनर है इसकी डिजिटल कॉपी, अगर आप इसकी डिजिटल कॉपी देखते हो तो इस तरह से कंप्लीट आप आ, आ, मोबाइल पे, टैब पे इसको अच्छे से पढ़ सकते हो, आपके लैपटॉप पे अच्छे से पढ़ सकते हो। लेकिन मैं इसका यूनिक फीचर ये बता दूं कि जब आप ये क्वेश्चनर पढ़ रहे हो और क्वेश्चनर पढ़ते पढ़ते आपको ऐसा लग रहा है कि नहीं यार ये अच्छे से समझ में नहीं आ रहा है, या सर यहाँ पे आके अगर हमें समझा दे तो ज़्यादा बेटर होगा, तो आपको कुछ नहीं करना है। ओके, इसे मैं जिनी बुक भी कहता हूँ बेटा। कैसे जिनी बुक? तो वो अलाउद्दीन का चिराग होता है ना, तो यहाँ पे जिनी बुक ऐसा है कि बस आपको ये डिजिटल बुक में यहाँ साइड में क्लिक करना है तो मेरा वीडियो आ जाएगा और वो आंसर, वो क्वेश्चन स्पेसिफिकली मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। तो यहाँ पे आप सारा क्वेश्चन पूरा कंप्लीट क्वेश्चन देखना चाहते हो तो उसका भी क्यूआर कोड मैंने दिया हुआ है, वो आप देख सकते हो। आपको डिजिटल बुक चाहिए तो डिजिटल बुक मिल जाएगी, और स्पेसिफिक क्वेश्चन देखना चाहते हो तो उसके वीडियो भी अटैच किए हैं। बस ओके, आप मुझे याद करो और मैं आपके सामने हूँ बेटा। तो ये क्वेश्चन बुक भी आपको दिया है, तो सारा सपोर्टिंग मटेरियल आपको दिया हुआ है। हाँ, तो एक बार फिर से कह दूं, इसकी फिजिकल कॉपी आपको बाय करना है तो आप हमारे वेबसाइट पे या नियर आपके नियरेस्ट सिटी पे जो भी सेंटर्स हो गए अगर वहाँ अवेलेबल होगा तो आप बाय कर सकते हो। दूसरी बात मैं आपको ये कह दूं कि <clears throat> आ, यहाँ पे ये जो लिंक है ये आपको फ्री दी जाएगी। ये लिंक जो है आप स्कैन करोगे उसमें मिल जाएगी, या आपके लॉगिन में आपने हमारे पोर्टल से बाय किया होगा तो आपको लॉगिन में भी मिल जाएगा। Vsmartacademy.com से बाय किया होगा तो आपको लॉगिन में मिल जाएगा। और अगर आप टेलीग्राम लिंक जो आपको ज्वाइन ही करना है, आप टेलीग्राम लिंक ज्वाइन करते हो तो उसमें भी ये लिंक मिल जाएगी। वैसे आप स्कैन करोगे तो आपको ये लिंक मिल जाएगा। तो इस तरह से हमने एक क्वेश्चनर का यूनिक फीचर देखा। सो दोस्तों, I hope कि ये स्मार्ट गाइड आपको डेफिनेटली बहुत हेल्प करेगी और सारा सपोर्टिंग मटेरियल मैंने आपको दिया है। अब आपका एक सवाल आ सकता है कि सर कस्टम्स का कैसे बाय करें, ये तो जीएसटी का स्मार्ट गाइड हुआ, कस्टम्स का कैसे बाय करें? तो मैं कहूँगा बेटा कस्टम्स का आ, हमारे वेबसाइट पे सेपरेट लिस्टिंग है ओनली Custom बुक का, तो Custom बुक जो है आपको आप वहां से बाय कर सकते हो। ओके, सेपरेट लिस्ट दिया है, तो जिसको जीएसटी बाय करना है वो हमारे वेबसाइट से बाय कर सकता है। जैसा Custom बाय करना है तो आप Custom भी बाय कर सकते हो। आप अगर हमारे वेबसाइट पे जाते हो तो यहाँ पे बुक कैसे बाय करोगे, तो आप सीए में जाओगे, CA Final में जाओगे, और CA Final में जाने के बाद आप जो है यहाँ पे okay book sale, book sale में आओगे और बुक सेल में आपको ये ऑप्शन मिलेगा। अब बुक सेल में बेटा मैं आपको कह दूं कि ये तो एक स्मार्ट गाइड का ऑप्शन मिलेगा। ऐसे ही यहाँ पे ओके कस्टम्स की लिस्टिंग मैं करूँगा तो Custom भी आप बाय कर सकते हो, तो Custom बुक का भी इंडिविजुअल बाय आप कर सकते हो। एक तो ये मिलेगा और दूसरा बेटा यहाँ पे आपको एक और एक ऑप्शन है। हाँ, नेक्स्ट आपका क्वेश्चनर, क्वेश्चनर बाय करना है तो आप सेपरेटली बाय कर सकते हो। यहाँ पे सॉरी ये तो बूस्टर है, आ, आपको IDT Questionnaire अगर हम देखें, चलिए मैं विषय मेरे स्पेसिफिक ले लेता हूँ, GST smart guide, IDT questionnaire आपको बाय करना है तो आप सेपरेटली बाय कर सकते हो, पर स्मार्ट डिजिटल बुक तो आपको वैसे ही मिल जाएगी स्कैन करने से क्यूआर कोड। और आपको अगर चार्ट बाय करना है तो आप चार्ट और चार्ट बुक भी बाय कर सकते हो। एक और ऑप्शन आपको हमारे वेबसाइट पे दिखेगा, IDT रेगुलर बुक सेट। तो बेटा IDT रेगुलर बुक सेट जो है, स्पेशली स्मार्ट गाइड और IDT रेगुलर बुक सेट, इन दोनों में क्या डिफरेंस है?
बेटा दोनों सेम है, सिर्फ आईडीटी रेगुलर बुक सेट में क्या होता है कि जो क्वेश्चंस है जो मैं क्लास में देता हूँ और ब्लैंक स्पेस होती है चार्ट्स निकालने के लिए या आपके प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए, वो यहाँ ब्लैंक होती है, जिसकी पीडीएफ मैं आपके लॉगिन में प्रोवाइड करता हूँ अगर आप ये बाय करते हो, ठीक है। और उसी सॉल्व क्वेश्चन, मतलब वही क्वेश्चन सॉल्व करके स्मार्ट गाइड में दिया है। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि स्मार्ट गाइड बाय करो rather than regular book set, क्योंकि एग्जैक्टली स्मार्ट गाइड वैसे ही बनाई है जैसा हमारा रेगुलर बुक है, तो ये ज़्यादा आपको बेनिफिट करेगी और थोड़ा इनडेप्थ भी है, समरी भी है, सब कुछ इसमें दिया गया है। आईडीटी रेगुलर बुक सेट तो उन स्टूडेंट्स के लिए है जो स्टूडेंट्स क्लास में होते हैं और उनका नोट्स मिस मिस हो जाता है, कहीं यहाँ पे फट जाता है या घुमा देते हैं, तो वो सिचुएशन में वो रेगुलर बुक सेट बाय कर सकते हैं, तो उन स्टूडेंट्स के लिए। पर आप स्मार्ट गाइड यहाँ से बाय कर सकते हो। ऐसा ही कस्टम्स का, अब मैं आपको कह दूं कि कस्टम्स का जो आप बाय करोगे वो मेरा रेगुलर बुक ही मिलेगा और स्मार्ट स्मार्ट गाइड आपको जीएसटी की बना के दिया है, कस्टम्स का रेगुलर बुक ही मिलेगा, वहाँ स्मार्ट गाइड वर्ड नहीं होगा, वो रेगुलर आपको बाय करना पड़ेगा। अगर आप चाहो तो उसको बाय कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, आई होप आपको सारी इंफॉर्मेशन मिल गई होगी। ओके, इससे रिलेटेड अगर कोई भी डाउट्स और कमेंट्स हो तो टेलीग्राम लिंक ज्वाइन कीजिएगा, और टेलीग्राम लिंक ज्वाइन करने के बाद आप जो है यहाँ पे स्मार्ट गाइड बाय करने के बाद टेलीग्राम लिंक में मुझे जो क्वेश्चंस और डाउट पूछ सकते हो, या फिर ओके इस यूट्यूब से यूट्यूब के कमेंट कॉलम में आप भी देख सकते हो। तो मैं आपकी जो भी कमेंट्स आएगी तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बाद में डाल दूंगा, तो दो तीन दिन का वेट करना, मैं इस वीडियो के ही डिस्क्रिप्शन में बाद में अपडेट कर दूंगा। So all the best, thank you, thank you to all of you.